चलिए तो अब सेकेंड प्रूफ पे आते हैं। R union R dash is not necessary, ठीक है। नॉट नेसेसरी का जब भी कंडीशन देगा तो आप इसको एग्जाम्पल लेके सॉल्व करने का कोशिश करें, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले तो आप ये शो करिए कि R union R dash भी जो है ये एक रिलेशन है किसमें, सेट ए में। सबसे पहले तो आपको यही शो करना होगा, क्योंकि यहाँ पे आर और आर डैश तो मिल रहा है कि ए में है रिलेशन, लेकिन R union R dash है कि नहीं नहीं पता, तो आप इसको दिखाइए। दूसरा का है since R and R dash be relations in set A, non empty set है तो आप लिख सकते हैं यहाँ पे in non empty set A, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, आर जो होगा सबसेट होगा ए क्रॉस ए का, एंड आर डैश भी होगा सबसेट किसका, ए क्रॉस ए का। तो हम क्या लिख सकते हैं, R union R dash भी क्या होगा, ये सबसेट होगा ए क्रॉस ए का, क्योंकि इसका और इसका जितना भी एलिमेंट्स होगा वो सब का सब किसमें आ जाएगा, इसमें आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि यूनियन होने का मतलब क्या कि सबका सबको आप एक में मिला दिए, मर्ज कर दिए हैं, ठीक है, सबको आप एक में मिला दिए, ठीक। अब आप क्या कर रहे हैं, तो यहाँ पे R union R dash भी क्या हो गया, एक रिलेशन हो गया। Therefore R union R dash be also a relation in set A में। तो अब आपको क्या प्रूफ करना है, रिफ्लेक्सिव प्रूफ करना है, तो रिफ्लेक्सिव प्रूफ कीजिए। For all x belongs to A, ठीक है, मान लीजिए कि हर एक एलिमेंट जो, जो हर एक एलिमेंट है उसके लिए हमें एक एलिमेंट यूज कर लिए एक्स, ठीक है, जो कि बिलोंग करता है ए से। तब आप दिखाइए यहाँ पे कि since R and R dash be an equivalence relation, इसलिए X X belongs to R and X X belongs to R dash होगा ही, क्योंकि यहाँ पे equivalence relation होने का मतलब वो रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव तीनों है, ठीक है। तो X X belongs to R union R dash, अब आप यूनियन करिएगा, दोनों को मिलाइएगा तो यही दोनों एलिमेंट मिलेगा ना, और कुछ तो नहीं मिलेगा, ठीक है। तो यही मिलेगा, तो ये मिल गया आपका ये रिफ्लेक्सिविटी हो गया आपका होल्ड, होल्ड। अब दूसरा पे आते हैं, दूसरा हो गया आपका सिमेट्रिकसिटी, सिमेट्रिक का कंडीशन। सिमेट्रिक का कंडीशन में फिर वही दो एलिमेंट लीजिए, X Y belongs to A, if क्या हो कि X Y belongs to R हो यूनियन आर डैश, तो हमको प्रूफ क्या करना है कि वाई एक्स भी बिलोंग करे आर यूनियन आर डैश में। तो चलिए हम देखते हैं, implies X Y belongs to R and और X Y belongs to R dash, दोनों में कहीं बिलोंग करे, ठीक है। अब क्या है कि ये आर जो है आपका रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है और ट्रांजिटिव तीनों है, तो ये सिमेट्रिक का पालन करेगा ना, तो ये वाई एक्स बन सकता है कि नहीं, क्योंकि सिमेट्रिक है, और Y X belongs to R dash since R and R dash are symmetric, ठीक है, सिमेट्रिक है इसीलिए। तो आप जब आपका यूनियन कीजिएगा तो ये वाला पार्ट ये वाला पार्ट दोनों आएगा एक साथ यूनियन में, तो, तो लीजिए यूनियन, यूनियन लेंगे, देखिए ये वाला पार्ट ये वाला पार्ट मिल गया, तो आप लिख सकते हैं that is X Y belongs to R union R dash implies Y X belongs to R union R dash. इसलिए क्या हो गया, सिमेट्रिसिटी भी आपका होल्ड हो गया, इज होल्ड, ठीक है। अब हम लोग आते हैं तीसरा कंडीशन, ट्रांजिटिव। सब जगह तो ठीक है, दिक्कत यही हो जाता है, ठीक है, ट्रांजिटिव में ही, ठीक है। तो ट्रांजिटिव में आप क्या करिए कि कोई एक एग्जाम्पल ले लीजिए, ठीक है, जिससे आपको कंफर्मेशन हो जाए कि अगर आप चाहते हैं, देखिए यहाँ पे क्या है कि आर यूनियन आर डैश कभी equivalence relation हो भी सकता है, कभी नहीं भी हो सकता है, तो आपका मर्जी है कि आप लेते क्या हैं, ठीक है। तो आप जैसा कंडीशन लीजिएगा उसके हिसाब से फुलफिल हो जाएगा, ठीक है। आप अगर लेते हैं वैसा सूटेबल ले लेते हैं सेट जिसमें क्या हो जाए कि आर यूनियन आर डैश जो है equivalence relation हो जाए, तब भी कोई दिक्कत नहीं है। और अगर आप कोई अलग सेट ले लेते हैं जिसमें क्या हो जाए कि आर यूनियन आर डैश जो है सेट नहीं, मतलब equivalence relation नहीं हो पा रहा है, तो उसमें भी कोई दिक्कत आपका नहीं है। तो चलिए उसको मतलब एक सेट लेते हैं, लेट ए बराबर हम लोग कोई सेट ले लिए वन टू थ्री, तो बताइए इसका ए क्रॉस ए कितना होगा, कार्टेशियन प्रोडक्ट हो जाएगा one one two two three three one two two one two three three one three two और वन थ्री थ्री वन, ठीक है। इसके अलावा तो कुछ नहीं होगा। अब आप दो से ये दो ले लीजिए, मान लीजिए कि आर में कुछ एलिमेंट्स है जो कि इक्विवल आर में आप वैसा ही एलिमेंट लीजिए जितना एलिमेंट्स उसमें ये equivalence relation बनना चाहिए, ठीक है। आप ऐसा एलिमेंट लीजिए जो क्या करे, equivalence relation का फॉर्मेशन करे। जैसे हम ले लेते हैं वन वन ले लिए, टू टू ले लिए, वन टू ले लिए और टू वन लिए। देखिए आप ये equivalence relation का फॉर्मेशन करता है, वन वन टू टू मिल गया रिफ्लेक्सिव। सिमेट्रिक देखिए वन वन, तो आप एक्स वाई कीजिएगा वाई एक्स कीजिएगा, दोनों मिलेगा। टू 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 मिल गया, वन टू टू वन मिला, सिमेट्रिक भी हो गया। ट्रांजिटिव देखते हैं, देखिए यहाँ पे वन वन इन दोनों को अगर लें तो इसका ये इसका ये ख़त्म, वन टू मिलेगा, वन टू है। इन दोनों को साथ में इधर लीजिएगा तो वन वन ख़त्म, टू टू मिलेगा, है। फिर इधर लीजिए टू टू मिलेगा, टू वन मिलेगा, है। तो ये रिफ्लेक्सिव हो, ये मतलब equivalence relation हो गया। फिर उसी तरह से आर डैश लीजिए, आर डैश में लेते हैं one one three three one three three one, देखिए ये भी है आपका, ठीक है। तो ये दोनों तो आपका क्या हो गया, हो गया ना, ये भी ये भी equivalence relation है, ये भी equivalence relation है। तो अगर आप इसका यूनियन लेते हैं आर यूनियन आर डैश, तो लीजिए one one two two three three one two two one one three three one, ठीक है। अब यहाँ पे हमको चेक करना है कि ये equivalence relation है कि नहीं। वन वन टू, देखिए यहाँ पे क्या हो गया, X X belongs to R, X X belongs to R, X X belongs to R, मतलब हर एक एलिमेंट जितना भी इसके लिए इसका फॉलो कर रहा है, मतलब रिफ्लेक्सिव तो है। अब सिमेट्रिक देखते हैं, इन दोनों के लिए तो हो जाएगा। यहाँ पे देखिए वन टू टू वन मिल रहा है, वन थ्री थ्री वन मिल रहा है, मतलब इसका मतलब ये सिमेट्रिक भी है। अब हमको देखना है ट्रांजिटिव, दो एलिमेंट लेते हैं, यहाँ पे लीजिए टू टू खत्म वन वन है, इसको लेते हैं टू टू खत्म मिल जाएगा वन वन है। अब आप लीजिए यहाँ पे थोड़ा इसको यहाँ पे लगाते हैं हम लोग, टू को यहाँ लगाते हैं, टू टू गया तो टू वन है, ठीक है। फिर थ्री को लगाते हैं यहाँ पे, थ्री थ्री है, फिर है, ठीक है। तो मतलब ये यहाँ पे आर यूनियन आर डैश यहाँ पे क्या हो जाता है, equivalence relation आपका हो जाएगा, ठीक है। आर यूनियन आर डैश यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका equivalence relation हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, R union R dash equivalence relation हो जाएगा। तो आप आपकी मर्जी है कि आप सूटेबल कैसा लेते हैं, ठीक है। आप जैसा कंडीशन लीजिएगा उसके हिसाब से होगा, ठीक है। नेसेसरी नहीं है कि वो हमेशा वैसा चीज़ होगा ही होगा, ठीक है। ऐसा कोई कंडीशन यहाँ पे बाध्यता आपके साथ नहीं है, ठीक है। तो इस बात को लेके आप कभी टेंशन ना ले। लेकिन यहाँ पे ये equivalence relation टूट गया, देखिए यहाँ पे इन दोनों को लेते हैं, अगर वन वन खत्म होगा तो टू थ्री मिलेगा, और टू थ्री इस सेट में है नहीं है, तो इसका मतलब क्या हो गया, सिंस इफ वी टेक, हम लोग लेते हैं, क्या लेंगे, two one and one three, जो कि बिलोंग करता है किससे, आर यूनियन आर डैश से, ठीक है। तो इम्प्लाइज टू थ्री क्या बिलोंग कर रहा है, नहीं बिलोंग कर रहा है आर यूनियन आर डैश से, इसलिए R union R dash is not an equivalence relation. क्यों नहीं है, क्योंकि ट्रांजिटिविटी होल्ड नहीं हुआ, since transitivity is not hold.
ठीक है, तो इसी के साथ ये वीडियो को समाप्त करना है। ये वीडियो ज़रूर आपको पसंद आया होगा, ठीक है। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, सब कुछ करें, जितना आपको आग लगा दीजिए like button में, ठीक है, पूरा का पूरा आग लगा देना है, ऐसा इतना बार प्रेस करना है कि आग लगा दीजिए, ठीक है, पूरा एकदम फैला दीजिए इस वीडियो को। तो और जो भी मतलब पिछले वीडियो हैं उसका जो आपको मतलब लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और एक ग्रुप है, मतलब फेसबुक पे एक ग्रुप बनाया गया है, आप उसमें अपना क्वेश्चन जो है पोस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए भी एक ग्रुप बनाया गया है फेसबुक पे, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में ज़रूर चेकआउट करें, ठीक है। इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करते हैं। Thanks for watching this.